Hello everyone, welcome to DataBinaries. तो ये है part 6 of introduction to cloud computing series. इस सीरीज में हम ये समझ रहे हैं कि cloud computing as a technology क्या होती है और कैसे काम करती है। अगर आपने पिछले पार्ट्स नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके आप हमारी प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं और वो वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cloud Deployment models के बारे में। तो ये क्लाउड डिप्लॉयमेंट मॉडल होता क्या है? क्लाउड डिप्लॉयमेंट मॉडल का मतलब यह है कि जितने भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, जैसे कि AWS, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एज्योर, GCP या कोई भी सर्विस प्रोवाइडर, तो ये जो सर्विस प्रोवाइडर्स है ये अपना खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर, अपने खुद के डेटा सेंटर्स किस तरह से डिप्लॉय करते हैं, this is what deployment model means. तो आइए इसको समझते हैं। तो सबसे पहला डिप्लॉयमेंट मॉडल है private cloud. Private cloud का मतलब यह है कि जो भी क्लाउड का रिसोर्स है वो सिर्फ और सिर्फ आपके कंपनी के प्राइवेट नेटवर्क से ही एक्सेसिबल होगा। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल let's say मैंने यहाँ पर एक क्लाउड बनाया and this is my company, तो ये सिर्फ और सिर्फ मेरे प्राइवेट नेटवर्क से ही एक्सेसिबल होगा, बाकी कहीं से एक्सेसिबल नहीं होगा। यस, तो ये अराउंड the globe जो कॉन्सेप्ट है वो प्राइवेट क्लाउड पे अप्लाई नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ मेरी कंपनी के अंदर से, मेरे कंपनी के प्राइवेट नेटवर्क से ही ये एक्सेसिबल होगा। इसी का एक्सटेंशन है कम्युनिटी क्लाउड। कम्युनिटी क्लाउड का मतलब यह है कि यहाँ पर आपके पास एक सेंट्रल क्लाउड होगा और इसको 2 से 3 कंपनीज या मल्टीपल कंपनीज एक्सेस करेंगी, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ इनके प्राइवेट नेटवर्क से एक्सेस होगा। तो जनरली यहाँ पे यूज केस कुछ इस तरह से हो सकता है, let's say कि एक कंपनी है और उसके बहुत सारे सिस्टर कंपनीज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल रिलायंस। तो रिलायंस में रिलायंस जियो है, रिलायंस टेलीकॉम है, रिलायंस इंडस्ट्रीज है, रिलायंस केमिकल्स है, ये सब कुछ है। तो now what will happen, क्योंकि ये सेम रिलायंस हेड में आते हैं तो ये एक अपना प्राइवेट क्लाउड बनाएंगे, लेकिन ये चाहेंगे कि रिलायंस के अंदर जितने भी आते हैं यही कंपनी से एक्सेस हो। अराउंड the globe कहीं से होगा नहीं, किसी और कंपनी से होगा नहीं। This is what community cloud means. Now the next type of cloud is public cloud. Now public cloud is the largest cloud computing platform on the planet. Public cloud का मतलब यह है कि जितना भी रिसोर्स है वो पूरा का पूरा पब्लिक नेटवर्क से, इंटरनेट से एक्सेसिबल होगा। तो जो भी रिसोर्स आप यहाँ पर चालू करेंगे वो पूरा पूरा रिसोर्स पूरी दुनिया में कहीं से भी एक्सेसिबल होगा, इंटरनेट से एक्सेसिबल होगा। अब क्या होता है, जैसे ही हम लोग इंटरनेट की बात करते हैं कि भाई रिसोर्स इंटरनेट से एक्सेसिबल होगा, कुछ लोग बहुत ही परेशान हो जाते हैं सिक्योरिटी को लेकर कि भाई इंटरनेट से रहा तो ब्रीच हो सकता है, हैक हो सकता है, मालवेयर आ सकता है। तो इसके लिए यहाँ पे हमारे पास एग्जिस्ट करते हैं हाइब्रिड मॉडल्स। हाइब्रिड के अंदर जो सबसे पहला मॉडल आता है वो है VPC। VPC stands for virtual private cloud. Virtual private cloud का मतलब यह है कि जो पब्लिक क्लाउड है उस पब्लिक क्लाउड के अंदर आपका खुद का एक प्राइवेट हिस्सा। तो ये होगा बेसिकली आपकी कंपनी, let's say XYZ company. तो अगर मैंने पब्लिक क्लाउड में कोई रिसोर्स चालू किया तो ये रिसोर्स सिर्फ और सिर्फ मेरी कंपनी से एक्सेसिबल होगा, बाकी कहीं से एक्सेसिबल नहीं होगा। तो बेसिकली देखा जाए तो ये पब्लिक ही है, लेकिन हमने क्या किया, वर्चुअली प्राइवेट बनाया। अब अगर मैं जनरली चालू करूँ तो ये कहीं भी दुनिया से एक्सेस हो सकता है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर वीपीसी के अंदर अगर चालू करता हूँ रिसोर्स तो वो सिर्फ और सिर्फ मेरी कंपनी से एक्सेस होगा, कहीं और से नहीं होगा। तो ये हो गया VPC। Next is cloud burst. Cloud burst basically उन लोगों को टारगेट करता है या उन कंपनीज को टारगेट करता है जिन कंपनीज के पास पहले से फिजिकल या इन हाउस रिसोर्स के ऊपर इन्वेस्ट करके रखा हुआ है। Let's say कि एक कंपनी है जहां पर उन लोगों ने पहले से सर्वर खरीदा हुआ है, ये एक पुरानी कंपनी है 20-25 साल, अब जब तो क्लाउड था नहीं तो इन्होंने पहले से सर्वर खरीदा। अब अगर मैं इनके पास जाता हूं क्लाउड को सेल करने के लिए या बोलने के लिए कि भाई आप क्लाउड पे आ जाओ, तो ये लोग मेरे को सामने से बोलेंगे कि देखिए हमारे पास तो पहले से ही हमने सर्वर्स खरीद के रखे हैं, अब इसका हम क्या करें। अगर आप इनको बोलेंगे कि आप इसको डिस्पोज कर दो, फेंक दो, तो that's not the logical and right answer, how will they agree to that. तो भाई इस केस में आपको ये बोलना है कि भाई ठीक है, आपके पास अगर ऑलरेडी सर्वर्स या कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है तो आप उसको ऐसे ही रहने दीजिए। जैसे ही ये सर्वर्स पूरी तरह यूटिलाइज हो जाते हैं, मतलब जो भी इसका रिसोर्सेस है वो फुल हो गए, तो आप नया सर्वर मत खरीदिए, आप क्या करिए, इसको एक्सटेंड करिए क्लाउड में, आप इसको एक्सटेंड करिए क्लाउड में, you burst the resources in the cloud. तो यहाँ पर हो क्या रहा है कि हम लोग ये नहीं बोल रहे हैं एग्जिस्टिंग कंपनी को कि भाई आप अपना सर्वर डिस्पोज कर दो, आप अपना एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्पोज कर दो। आप क्या करो, आप अपना एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जैसा है वैसा ही रहने दो, आप बस जो जब ये पूरी तरह से यूटिलाइज हो गया तो नया फिजिकल मत लो, इसको एक्सटेंड कर दो क्लाउड में। That is called as cloud burst. ठीक है, तो यस, तो these are the 4 deployment models. तो अगर कोई भी क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर अपना खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर डिप्लॉय करना चाह रहा है या कोई कंपनी अगर क्लाउड बना रही है और इंफ्रास्ट्रक्चर डिप्लॉय करना चाहती है, तो ये चार हमारे पास अवेलेबल है। बेसिकली देखा जाए तो दो ही है, private cloud and public cloud. Community cloud private cloud का एक्सटेंशन है और हाइब्रिड पब्लिक क्लाउड का एक्सटेंशन है। So now in this video we will conclude our cloud computing series. तो हमने पिछले 6 वीडियोस में कोशिश की है समझने की कि भाई क्लाउड एग्जैक्टली होता क्या है। अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो पूरे पार्ट 1 से इसको देखिए, ये आपकी नॉलेज में डेफिनेटली हेल्प करेगा, इम्प्रूव करेगा ये समझने में कि क्लाउड एग्जैक्टली होता क्या है। I hope कि आपको कुछ नॉलेजेबल चीज़ सीखने मिली होगी, कोई नई चीज़ सीखने मिली होगी, एक नया पर्सपेक्टिव मिला होगा। अगर आपको ये नॉलेज फ़ायदेमंद लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो एक लाइक ज़रूर कर देना। एंड हाँ, do not forget to subscribe to this channel and ring this bell icon. इस चैनल पे हम ऐसे ही कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स को आसान तरीके से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। और अगर आपके कोई क्वेरीज हैं तो feel free to mention them in the comment section. I will be more than happy to help you out with your questions. आप आगे कौन से टेक्नोलॉजी पे सीरीज देखना चाहेंगे वो भी कमेंट्स में लिखकर बताइए। हम एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे और एक डिटेल्ड सीरीज बनाएंगे उसको अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए। Yes, so okay then, time to take your leave. I'll see you in the next video. Until then, keep learning and keep growing.